यहां हम देखते हैं कि चक्रविद्धी ब्याज के कारण 310 रुपए का अधिक भुक्तान करना पड़ेगा। साधारन ब्याज के संदर्व में प्रतेक वर्ष मूलधन समान रहता है जबकी चक्रविद्धी ब्याज में यह प्रतेक वर्ष के बाद बदल जाता है। आईए चक्रविध्धी ब्याच ज्यात करने की संक्षिप्त विधी सूत्र ज्यात करने का प्रयाज करें माना मूलधन बराबर P, दर बराबर R प्रतिशत, समय N और मिश्रधन A है तब प्रथम वर्ष का ब्याच I1 बराबर P1 गुणित R गुणित 1 पूरे के बटे 100 प्रतम वर्ष के बाद मिश्रधन A1 बराबर P1 धन P1 गुणित R गुणित 1 पूरे 100 बराबर P1 कोश्टक में 1 धन R पूरे 100 बराबर P2 याने की दूसरे वर्ष के लिए मूलधन द्विती वर्ष का ब्याज I2 बराबर P2 गुणित R गुणित 1 पूरे 100 बराबर P2 गुणित R पूरे 100 धन P1 कोश्टक में 1 धन R पूरे 100 बराबर P1 गुणित 1 धन R पूरे 100 बराबर P3 याने की तीसे वर्ष के लिए मूलधन त्रिती वर्ष का ब्याज I3 बराबर P3 गुणित R गुणित 1 पूरे 100 बराबर P3 गुणित R पूरे 100 इसलिए तीन वर्ष बाद मिश्र धन A3 बराबर P3 धन I3 A3 बराबर P1 कोष्टक में 1 धन R पूरे 100 पूरे का वर्ष धन P1 कोष्टक में 1 धन R पूरे का वर्ष गुणित R पूरे 100 A3 बराबर P1 कोष्टक में 1 धन R पूरे का वर्ष गुणित 1 धन R पूरे 100 A3 बराबर P1 कोष्टक में 1 धन R पूरे की घात N इस प्रकार N वर्ष के अंत में कुल राशी मिश्र धन A N बराबर P1 कोष्टक में 1 धन R पूरे की घात N मानक रूप में A बराबर P कोष्टक में एक धन आरबटे सो पूरे की घात N मिश्रधन बराबर मूलधन गुनित एक धन आरबटे सो पूरे की घात समय चक्रविद्धी ब्याज बराबर मिश्रधन रिंट मूलधन C I बराबर A माइनस P C I बराबर P कोष्टक में एक धन आरबटे सो पूरे की घात N रिंट P C I बराबर P बड़े कोष्टक में छोटा कोष्टक एक धन आरबटे सो पूरे की घात N रिंट 1 अतह इस सूत्र का उप्योग करके चक्रविद्धी ब्याज की गणना करते हैं